जय हिंद मित्रों, आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जयंती है। जयंती पर उन्हें कोटि कोटि नमन। और नेताजी ने सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि भारत के अलावा फ्रांस, जर्मनी, जापान, अन्य कई देशों में जा कर के वहाँ से सैनिक एकत्रित करके तब भारत को आज़ादी दिलाने में अहम भूमिका निभाई। भारत के वो इकलौता स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने सिर्फ भारत के स्वतंत्रता की लड़ाई नहीं लड़ी बल्कि द्वितीय विश्व युद्ध में भी शामिल हुए थे और हिटलर के सामने उन्होंने झुकना पसंद नहीं किया। तो भारत में ऐसे ऐसे बहादुर लोग थे, परंतु राजनीतिक साजिश, षड्यंत्र या कई अन्य कारणों के चलते उन्हें भारत से गायब कर दिया गया। जिन्होंने भारत की आज़ादी दिलाने में अहम योगदान भूमिका निभाई, सैनिक बनाए, Azad Hind fauj तैयार किए, महिला पुरुष सभी को उस दल में शामिल करके तब फिर सिंगापुर से भारत आए और भारत में आकर लड़ाई लड़ी। उन्होंने काफ़ी त्याग किया, कुर्बानी किया और बलिदान दिया, परंतु उनके बलिदान को ना तो हम तक पढ़ाया जाता है न सिखाया जाता है। परंतु हम सभी भारतवासियों का दायित्व वो बनता है कि नेताजी का जन्मदिन पर उन्हें याद किया जाए। और मेरी तो इच्छा है कि भारत के जो रुपए हैं, कुछ रुपए पर नेताजी, भगत सिंह और चंद्रशेखर आज़ाद जैसे महान क्रांतिकारी जिन्होंने देश के लिए अपने प्राण दिया, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, ऐसे महान क्रांतिकारियों का भी चित्र छपना चाहिए। जैसे अलग अलग नोट है तो अलग अलग नोटों पे अलग अलग लोगों के जो फोटो हैं, क्रांतिकारी और देश के जो महान स्वतंत्रता सेनानी हैं उनके चित्र रहना चाहिए। इसके अलावा चौक चौराहे होनी चाहिए और भारत सरकार को इस पर विचार करना चाहिए और Azad Hind fauj नाम से एक संस्था का स्थापना करनी चाहिए जो भारत ही नहीं बल्कि भारत के अलावा दूसरे भी देशों में जाकर पहले की तरह प्रशिक्षण दे और भारत को दुनिया के सामने एक मजबूत सैन्य राष्ट्र बन के उभारे और भारत दुनिया में एक अलग पहचान बनाए, अलग छवि बनाए। तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा, इस विचार से आप कितने सहमत हैं, इसका उत्तर जरूर दीजिए और comment बॉक्स में जय हिंद लिख करके नेताजी के प्रति श्रद्धांजलि और उनको नमन जरूर कीजिए। जय हिंद।